विए जी तेखेगे में आप बात पहने हो ऊंटी विएखरा पहने हो। देखे, मैं अन्हाधच पूजा अब रहा हुआ हूँ तो देखे, ऐसी आप पिजा खु. जिर में तयार हो आपी हूए वागवत के तारी कंजरेक आप वही पर आज कलस यात्रा है कुछ न मैं भी चलो घर का कई काम हो गया है और मैं नहादों हो गई कि कि चलो खेंल कलस यत्रे कुछ मैं कभी गई हूँ व्रहिट है देखे लेकिनक हैं तो मैं फ्रेंड इनकर देखतीं अपना फुल लुक और आप बताईएंगे कीजा लग रहा है तो फ्रेंड ये देखी ये ये मेरा ये स्मिन वश्मराओ सारी है और सिंपल सा सारी है जो कि ऐसा दिख रहा है और मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगता है सारी तो फ्रेंड ये देखिए ये कलस यात्रा का सारा कलस भरा हुआ है यहाँ पे तो अभी भरा हुआ नहीं है बस कलस सच के यहाँ पे रेटी है और अब सब निकलेंगे कलस लेके अपना तो कलस लेके फिर कलस को यहीं से भर के और यहीं पे भुमाया जाता है लेकिन हम लोग की घर पे होता था कि कलस लेके खालिक कलस लेके दिखलो और फिर किसी नदी नहर में जाके कलस भरो और फिर वहां से फिर लेके आओ लेकिन यहां पे नदी नहर तो बहुत दूर है तो यहां से भर के कलस निकल गया है और देखे सारे कोई तो कोई गिंती नहीं है कि कितने लोग हैं बहुत सारे लोग कलस भ तूर गई और फिर आदे कैसे मैं चली आई क्योंकि दूप बहुत जादा था और मेरा दूप में तो बहुत हालत खराब हो जाता है इसलिए मैं नहीं गई पुरा कि और यह देखिए यह सारे सब को जा रहा है तो कि और यह से पहले कलस्यात्र सिस्ट देखी थी कभी गई नहीं थी तो इसलिए सब बोले की चली चली तो मैं भी तयार हो गई कि चलते हैं और यहां पे देखिनारक मीं बहुत these dance यह सब किये हैं तो लगी नहीं रहता है की गढ़्मी है या धूप है सब बहुत जного है कि कि और फिरंड जैसे जैसे हम लोग जा रहा है थे वहां पर हर जगा अपने घर से सब सेवा के लिए त्यार थे सब अपने घर से और श्रेंड उसके बाद फिर कलस आ गया है तो फिर मैं तो आदे रास्ते से आ गई लेकिन जब कलस आया मंदिर में तो मैं भी आ गई देखने के लिए तो यहां पर देखिए यह सिव जी है तिप पंचायत इनका पुड़ा है शिप परवती नंदी गनेश और विष्णु भगवान तो यह सारे भगवान जी है और यहां पर सनी देव है तो मैं इसके बाद वाला वीडियो अप्लोड कर चुकी हूं तो मंदिर का पूजा मैं दि दिखाई थी जैस दिन यहां पर प्रांपरतेष्ठा हुआ था मुर्ति बैठा था वो वीडियो में आप लोगों को नहीं दिखाई थी और उसके बाद मैं कई वीडियो अप्लोड कर चुके हूं तो इसलिए फिर अभी यह वीडियो अप्लोड कर रही हूं और देखिए य और देखिए फ्रेंड की इतनी गर्मी है इतना दूप है फिर भी सबका अपना अपना स्रधा है और सब बहुत ज्यादा भक्ति में सब रहते हैं तो यहां पर सब अपने यहां यह हो रहा है भागवत का सब हो रहा है है और फ्रेंड इतनी धूप से आने के बाद मैं थोड़ी से ठक सी गई थी तो आने के बाद फिर मैं यह आइस्ट्रीम और गुलाब जामून थोड़ा सखाई और फ्रेंड आप लोगों को वीडियो कैसा लगा तो आप लोग बताईएगा और मेरे वीडियो को एंज्वाई क किजिए और आईए यह आइस्ट्रीम और गुलाब जामून भी एंज्वाई किजिए और यह गुलाब जामून मेरा बनाया हुआ